नमस्ते फ्रेंड्स कैसे आप सब उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे मैं भी अच्छी हूँ Welcome to my new blog तो चलिए आज का ब्लोग शुरू करती हूँ पाव यी पाव इस तरह सेगर आपको लादी पाव बना रहा है तो आप पूरे ब्लोग को देखें कितना अच्छा त्रैच्छा है यह देखें लादी पाव बनाने के लिए लिए हमने लिए इस कप से तीन कप मैदा है मैंनने चटा यह लिया तुरा आफ इस्पून से तीन चपन चीनी गजह प्रॉक्ष 친neh का और थोड़ा सा साथ लिया और यह देखें इस बॉन से तीन चमाच है यह उत्कत आ हमने सबसे पहले ईस्ट अब इसम ने डाल दिया यह फिर इसमें फ्रेंट्स मैंने गुनगुना दूप डाल दिया अब के रख देंगे छैसे साथ मिनट के लिए कि इस्थ हमारा एक्टेश तो यह देखिए हमारा इस्थ फूल गया कितनी अच्छे करीके से इसको लगर रख देते हैं और मैदे को सबसे पहले छान लेती हों और म मैंने माईक तो लगा है नहीं था तो मेरा आवाज बहुत देजा रही है और इसमें मैने जो थोड़ा सा साथ लिया था इस पुन्वगल में रखा मैं बदाना भूल कुछ सो उसको मिला लिया उसके बाद मैंने इस्थ को डाल दिया और इस दालने को बाक फार गिलाज में थोड़ा सा और पानी डाला सारी इस्ट को मैंने निकाल लिया इतम अपने हाथों का कमान दिखाया हमें डोग तयार करना है और यह डोग अ तो फ्रेंट देखिए सारा दूद हमने डाल दिया और दूसरा दूद ले रहा हूँ तो फ्रेंट जो मैं इस समय दूद का यूज कर रही हूँ ये भी हलका सा गुनगुना है जिससे मैं आटा लगा रही हूँ तो इसको आपको जो है मसंला है करीब आठ से दस मिनट अगी थोड़ा हाण लग रहा है थोड़ा सार इत्ते में करीब पौनी दो कप दोड लग गया हमारा थोड़ा सामने बटर ले लिया फ्रेंड यही सबसे जरूरी स्टेफ है फिर मैंने इसमें बटर लगा के मसलना सुरू किया ओकर यह 15-20 मिनट लगा यहीं पे थोड़ा मेहनत लगता है और आप देखते जाए मैं किस तरह से इसको मसल रही हूँ और राष्टम अभी किस तरह से देखी इसको मैंने किस तरह प्लेट फार्म पे रख दिया और देखे एक घंटे बाद ही कितना बढ़िया सब फूला है तो इसको जो है निकाल लेते हैं पहले और इस जगा को साप कर लेते हैं जगा को इसे मैंने साप किया था ती लिए तरह से और मारेंगे इसमें पंच ये फिर देखिए मैंने इसको पंच मार मार के बिलकुल पिछका दिया और अब इसको मैंन निकाल लोंगी तो बनाँगी इसकी लोईया फिर थोड़ा सा मसलने के वाद और फॉल्स आपके दिमाग में भी या बहुतों की दिमाग में आ रहा होगा कि थोड़ा सा पाओ के लिए इतना मेहनत क्यों करना लेकिन मैं पहले भी बहुत बना चुकी हूँ पाओ और लेकिन तभी शियर नहीं किया तब मैं ब्लागिंग नहीं करती थी तो मैंने सोचा जब मैं बनाती हूँ तो आज इस चीज को शेयर करती है और हाँ फ्रेंड जब कुछ आप अपने हाँ से बनाते हैं तो उसकी खुशी अलग होती है और लोईया मेरी थोड़ी से छोटी बड़ी हो गई है क्योंकि बराबर तो ब इस तरह से आप बनाते जाएगे और रखते जाएगे तो आप सब कमेंट करके जरूर बताएगा कि मेरा ये पाओ कैसा बना है और किस ने घर पे बनाया है तो जरूर मुझे कमेंट करके बताएगे तो इसको मैं ढख के रखेंगी इसको मैं रख दे रही है यहां रखिएगा ओटी जी आल नेकलना वस इसी तरह से रख दीजे आधे गंटे के लिए तो चोलिए देखिए ये हमारा किते अच्छी तरीके से फूल गया है देखा ना तो फ्रेंड देखिए हमारे पास ब्रस तो है लेकिन उपर नावेज वाले किचन में चला गया है इसलिए मैं इससे कॉटन से इसको मैंने पहले धुल लिया था धुल के रख दिया था और इसको मैं कर देती हूं और इसको करने के बाद आपको दिखाती हूं क्या करना है फिर फ्रेंड्स मैंने ओटी जी को 180 डिगरी टंप्रेचर पे इसको प्री हीट किया दस मिनट के लिए तो बस इसको अब हम आपको पंदरा मिनट के लिए देखिए हमारा मतलब ओटी जी बंद हो चुका है टाइम हो चुका उनकिये चलिए देख लेते हैं तक तक मैं दूसरा भी रख देती हूं इसको रखते हैं उपर से इस पर लगा देती हूं सॉरी ब्रस लेना बहुत जरूरी है इस तरह से मैं बटाज लगा देती हूं थंडा होने तक इसको मैं ढख देती हूं तो देखे कितना बढ़िया मेरा यह लादी पाओ बनके वाला देखें देखा है अभी थोड़ा गरम है थोड़ा ठंडा हो जाए तब फिर निकाल के दिखाती हूं अब सब्सक्राइब यूटूब चैनल पे मेरा यह फर्स्ट ब्लाग लादी पाओ का और इतना अच्छा बना तो मुझे बहत खुशी हो रही आप सबको दिखाने में तो चलिए प्रैंड्स मैं आपको दिखाती हूंगे देखिए और इनको पलट देते हैं अले वो मेरे पास यह राउंड मोल था ना तो यह देखिए इस पंजी देखिए कितना ज्यादा बना है देख रहे हैं यह देखिए और अच्छे से थोड़ा सा अगर इस पार में होता मोल तो छोटा पढ़ रहाता ना इसलिए हम इसमें देखिए थे कितनी अच्छी खुश्बू आ रही है देखिए देखना जाली काट के दिखाते हैं देखना ना कितना अच्छा बना है और खा के बताते हैं नमबर एक बना करें बहुत फीप्रेस्टी है होप करती हूँ फ्रेंड्स आप सभी को यह मेरा ब्लाग पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो मेरे चैनल को लाइक शेर सब्सक्राइब जरूर करें और अब आप सभी को मैं मिलोंगे एक नए ब्लाग में नए कंटेंट के साथ तब तक के लिए बाए बाए झाल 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 झाल